मैं इस इस घटना को सही नहीं बताता हूँ। मैं कहता हूँ ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए और ना ही ये कोई तरीका है। पर मैं आज सोचने के बाद इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि घटना की जड़ तक जाना जरूरी नहीं है। क्या हम उस घटना को सिर्फ एक घटना मानकर आगे बढ़ जाएं? ये घटना घटी कैसे, इस पर हमें बात नहीं करनी चाहिए? या ये घटना कितनी बड़ी हो सकती थी, क्या हमें इसका जानने का हक नहीं है? क्योंकि ये मेरे, मेरे हिसाब से अभी आतंकी घटना हो सकती थी बड़ी, पर ये अभी आतंकी नहीं, ये कहीं ना कहीं वो तो नौजवान थे जो भटक गए थे, जिन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया, जिन्होंने कई आंदोलनों में हिस्सा लेने के बाद इनको लगा कि इनकी आवाज़ नहीं पहुंच रही है, तो उन्होंने इस तरह का कदम उठाया। बाकी आगे जांच का विषय है, जांच में और आगे पता लगेगा, पर अभी तक की जांच में यही सामने आया है कि ये भटके हुए ही भारतीय हैं, भटके हुए ही विद-, विद्यार्थी हैं, बेरोजगार हैं। तो इनकी पीड़ा भी समझनी होगी, उन जड़ों तक भी हमें जाना चाहिए जहां से ये सारी चीज़ें उत्पन्न हुई है। सरकार दम भरती है कि जितने भी प्रदेशों में हमारी सरकार है वहाँ सब कुछ ठीक है, सारी प्लानिंग ठीक है, लाडली बहन योजना, उज्ज्वला योजना और कहीं हेल्थ को लेकर उनकी बात होती है, कहीं सुरक्षा को, तेजस को लेकर जिस तरह से प्रधानमंत्री ने उड़ान भरी थी, आत्मनिर्भर भारत की बात की थी, आज सब वो इसके आगे फीका नजर आ रहा है। बेरोजगारी किस कदर बढ़ रही है आप सोच नहीं सकते। एक बेरोजगार जब घर से परेशान होता है उस पर कई प्रकार के प्रेशर होते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, मैं हूं आपके साथ हरीश असवाल। भारत एट नाइन प्रोग्राम में आप सबका स्वागत। आज संसद पे की सुरक्षा के ऊपर बात करेंगे, जिसका आज तीसरा दिन है। तीसरे दिन में कई तरह के सवाल संसद को लेकर उठ रहे हैं। ये किस प्रकार का धुआं था? ये धुआं राजनीति का था, ये धुआं किसी बेरोजगारी का था, या ये धुआं किसी से आज़ादी का था? ये सारे सवाल आज विपक्ष भी उठा रहा है और जनता के मन में भी कहीं ना कहीं ये विचार हैं। आपको बता दें कि ये तीन, तीन बार असेंबली पे हमला हो चुका है। एक बार उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, जब भगत सिंह ने अंग्रेजी हुकूमत के ऊपर ही हमला किया था, उसको आतंकी घटना का करार किया गया था और उनको उसमें फांसी की सजा हुई थी, जिसमें उनके साथ सुखदेव और राजगुरु भी थे। उसी प्रकार से 2001 में जब बीजेपी की सरकार थी तब भी हमला हुआ था, जिसमें 9 लोग शहीद हुए थे और तारीख थी 13 दिसंबर।
फिर दोबारा से 2023 में बीजेपी की सरकार, तारीख 13 दिसंबर, और फिर से एक ऐसा हमला जो वाकई ही चौंकाने वाला। नई संसद भवन और नई संसद भवन के अंदर इस प्रकार से अनट्रेंड लोगों का, मैं अनट्रेंड ही कहूँगा क्योंकि ये किसी आतंकी संगठन से अभी तक नहीं आया है कि किसी आतंकी संगठन से इनका कोई मेल है। जिस प्रकार से इन्होंने कमी ढूंढ ली, तो आप सोचिए कि आपके देश में कितने दुश्मन देश के जासूस घूम रहे होंगे जो इस कमियों को अच्छे से जानते होंगे और उनकी प्लानिंग कितनी बड़ी हो सकती थी। इन्हीं सवालों के साथ सरकार को घेरने की कोशिश की जा रही है और इस बारी मैं कहूँ कि विपक्ष बिल्कुल सही घेर रही है। विपक्ष के सवाल बिल्कुल सही हैं कि अगर वो संसद भवन की सुरक्षा नहीं कर सकते तो देश की सुरक्षा की गारंटी कैसे? ये गारंटी मोदी की गारंटी और इस बात की भी गारंटी कि सब सुरक्षित हैं, ये गारंटी पर कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क लगता हुआ। आज तीसरे दिन जब उनके घरों पर जिन्होंने यह हमला किया था, उनके घरों पर जब पुलिस पहुंचती है तो कहीं उनकी स्टोरी सामने आती है कि वो सब के सब बेरोजगार थे, परेशान थे और परेशानी के साथ-साथ उन्होंने कई आंदोलनों में हिस्सा भी लिया था। जिस प्रकार से उन्होंने नारेबाजी की कि तानाशाही नहीं चलेगी और बाद में बयान भी दिया कि जब वो किसी आंदोलन में जाते हैं तो उनको पुलिस पीट कर बंद कर देती है और उनकी कोई बात नहीं सुनी जाती। मैं इस इस घटना को सही नहीं बताता हूँ, मैं कहता हूँ ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए और ना ही ये कोई तरीका है। पर मैं आज सोचने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि घटना की जड़ तक जाना जरूरी नहीं है। क्या हम उस घटना को सिर्फ एक घटना मानकर आगे बढ़ जाएं? ये घटना घटी कैसे, इस पर हमें बात नहीं करनी चाहिए? या ये घटना कितनी बड़ी हो सकती थी, क्या हमें इसका जानने का हक नहीं है? आज इन सभी सवालों के साथ मैं आपको, आपको और आपसे दोनों से बात करना चाहता हूं कि आपके साथ सवाल भी छोड़ूंगा और आपसे बात भी करूंगा कि क्या बेरोजगारी वाकई ही इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि बेरोजगार आज संसद भवन तक पहुंच गए, या इससे बड़ी घटना और हो सकती थी। आज ये संसद भवन तक पहुंचे हैं, कल आतंकी संगठन तक भी पहुंच सकते हैं, कल ये बेरोजगार किसी आतंकी संगठन को ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो सोचिए कि मानसिकता कहां से कहां तक पहुंच रही है और देश के अंदर माहौल ये चल रहा है कि सब कुछ ठीक है, हम आत्मनिर्भर बन रहे हैं, हम तेजस की बात कर रहे हैं, हम इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, हम कहीं ना कहीं विश्व गुरु की बात कर रहे हैं।
पर मैं सबसे पहले बोलूं कि हम सारी बातें कर रहे हैं, पर हम बेरोजगारी, सुरक्षा, आत्मसम्मान, महिला सुरक्षा और मैं कहीं ना कहीं और कई ऐसे मुद्दे, जितने भी आप मुद्दे उठाएं उन पे सवाल होने चाहिए। संसद भवन कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती। संसद में बैठे हुए व्यक्ति अपने आप में विशेष होते हैं। जिस प्रकार से जनता उनको चुनकर भेजती है, वो जनता का प्रतिनिधि होता है। तो मानिए कि अगर एक इलाके से कहीं से एक सांसद चुन के आता है तो कई लाख लोगों को वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो मानिए एक सांसद मतलब कई लाख के बराबर उनकी बात रखने के लिए संसद भवन है और वहाँ पर ऐसा हमला होता है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इतने लाख लोगों की सुरक्षा कैसे होगी जिनका प्रतिनिधि सुरक्षित नहीं है। अब मैं बताऊं कि विपक्ष की मांग, गृह मंत्री दोनों सदनों में आके बयान दें, संसद के दोनों सदनों में चर्चा करें, बीजेपी सांसद प्रताप सिन्हा पर सख्त कार्रवाई हो। ये सरकार की विफलता की है कि 13 दिसंबर के दिन ही चुना गया, इन सब पर बात हो। बीजेपी के सरकार पे ही ऐसा क्यों होता है? जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि बीजेपी की सरकार 2001 में भी थी और 2023 में भी है, अभी भी है और आगे भी दम भर रही है कि हम लोग हैं। तो ये बीजेपी की सरकारों में ही क्यों होता है? सरकार संसद की सुरक्षा नहीं कर सकती तो देश की सुरक्षा कैसे करेगी? सरकार को हट जाना चाहिए। मोदी सरकार की तानाशाही की वजह से आज ये सब हुआ है। ये विपक्ष द्वारा सवाल उठाए गए हैं। आरोपियों की तरफ कहीं ना कहीं विपक्ष नर्म है। हमले की वजह बेरोजगारी, जनता का गुस्सा, सदन के अंदर आ रहे अधीर रंजन चौधरी ने, नेता नेता कांग्रेस ने ये कहा, ये आतंकी नहीं है, देश के बेरोजगार लड़के हैं जो भटक गए हैं। संजय राउत ने ये कहा। शिवसेना उद्धव ग्रुप का ये कहना है। पूछताछ में क्या पता चला, चलिए आप इस पे मैं बता देता हूं, फिर आगे चर्चा को रखेंगे, आप अंत तक जरूर सुनिएगा। करीब डेढ़ साल पहले सभी आरोपी मैसूर में मिले। सोशल मीडिया से जुड़ने के बाद सिग्नल ऐप से ये बातें करते थे। नौ महीने पहले मिले और तभी साजिश रची। अभी तक की जांच में ललित झा ने मास्टरमाइंड होने का शक है। ललित झा कोई व्यक्ति है जिसके ऊपर ये जिसने ये मास्टरमाइंड जो था, जिसने ताना बाना बुना, वो ललित झा है। मार्च में निरंजन के पास लेकर संसद भवन की रेकी की। रेकी के दौरान जूते की जांच ठीक से ना होने का पता चला। जुलाई में सागर ने बाहर से संसद भवन की रेकी की। 10 दिसंबर को सभी आरोपियां गुरुग्राम में विक्की के घर पर पहुंचे। ललित झा के कहने पर 13 दिसंबर की तारीख तय की गई और इंडिया गेट में स्मोक बम बांटे गए।
तो आप सोचिए, इनका बी प्लान भी था जहां ये एक दूसरे को इंटरचेंज कर रहे थे। अगर बाई चांस कोई नहीं कर पाता है तो उसकी जगह कौन उसकी, उसकी जिम्मेदारी लेगा। ये तो हो गई इनकी प्लानिंग, जो प्लानिंग कोई खास नहीं थी, पर इनका कहीं ना कहीं सरकारों के कान खोलने का काम जरूर था। सरकारों के कान भगत सिंह ने भी खोले थे और कहीं ना कहीं उन्होंने भी आज सरकारों के कान खोले हैं और सरकार पे प्रश्न चिन्ह उठाया है। सरकार को ये कहीं ना कहीं खड़ा किया है, ना तुम सुरक्षित हो, ना बेरोजगारी हटी है, और जिस रक्षा की तुम बात करते हो, जिस आत्मनिर्भरता की तुम बात करते हो, अभी तुम वहां तक नहीं पहुंचे हो। इन सारे मुद्दों पे बात होनी चाहिए, चर्चा भी होनी चाहिए। विपक्ष, आज मैं विपक्ष को बिल्कुल सही मानता हूं कि विपक्ष के द्वारा ये चर्चा मांगी जा रही है, बिल्कुल जायज़ है। सरकार दम भरती है कि जितने भी प्रदेशों में हमारी सरकार है वहाँ सब कुछ ठीक है, सारी प्लानिंग ठीक है, लाडली बहन योजना, उज्ज्वला योजना और कहीं हेल्थ को लेकर उनकी बात होती है, कहीं सुरक्षा को, तेजस को लेकर जिस तरह से प्रधानमंत्री ने उड़ान भरी थी, आत्मनिर्भर भारत की बात की थी, आज सब वो इसके आगे फीका नजर आ रहा है। बेरोजगारी किस कदर बढ़ रही है आप सोच नहीं सकते। एक बेरोजगार जब घर से परेशान होता है, उस पर कई प्रकार के प्रेशर होते हैं, कई प्रकार से वो सोचता है, सोशली वो जवाब नहीं दे पाता, घर में उसको राशन चाहिए होता है, बच्चों की पढ़ाई है, अगर वो शादीशुदा है तो उसके पर उसकी बीवी की, माँ की, पिताजी की कई प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, जिसके तहत एक मिडिल क्लास फैमिली दबती चली जाती है और बेरोज नीचे तबका भी। क्या हमें इस पर विचार नहीं करना चाहिए कि ये मानसिकता फिर दोबारा से ना आए? बेरोजगारों के बारे में बात करनी चाहिए। इस प्रकार से बेरोजगार अगर सड़कों पर उतरेंगे, संसद भवन तक पहुंचेंगे, वो कहाँ-कहाँ पहुंच सकते हैं आप सोच भी नहीं सकते। पर हमें सोचना होगा। सोचना इसलिए होगा कि ये आज कोई ललित, कोई अन्य लोग जो भी इनमें चार लोग हैं, एक महिला भी है, मैं इनका नाम याद नहीं रखना चाहता। मैं इनका नाम इसलिए याद नहीं रखना चाहता, मैं इनके, इनके द्वारा जो उठाए गए सवाल हैं उनको याद रखना चाहता हूं, क्योंकि ये मेरे, मेरे हिसाब से अभी आतंकी घटना हो सकती थी बड़ी, पर ये अभी आतंकी नहीं, ये कहीं ना कहीं वो तो नौजवान थे जो भटक गए थे, जिन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया, जिन्होंने कई आंदोलनों में हिस्सा लेने के बाद इनको लगा कि इनकी आवाज़ नहीं पहुंच रही है, तो उन्होंने इस तरह का कदम उठाया। बाकी आगे जांच का विषय है, जांच में और आगे पता लगेगा, पर अभी तक की जांच में यही सामने आया है कि ये भटके हुए ही भारतीय हैं, भटके हुए ही विद-, विद्यार्थी हैं, बेरोजगार हैं।
तो इनकी पीड़ा भी समझनी होगी, उन जड़ों तक भी हमें जाना चाहिए जहाँ से ये सारी चीज़ें उत्पन्न हुई है। ऐसा नहीं है कि ये आज किसी और के घर की बात है, ये कल हमारा भाई भी हो सकता है, हमारा बेटा भी हो सकता है, हमारा पड़ोसी भी हो सकता है, और वो घटना कितनी बड़ी कर देगा ये भी सोचने का विषय है। अब सोचिए कि इस तरह अगर हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देंगे और आज हम इसको राजनीतिक रंग में रंग रंग जाएंगे तो ऐसे आज धुएं के बम कल किसी और बम में बदल जाएंगे, ये भी हमें सोचने का विषय है। तो भारत एट नाइन में मैं कई तरह के मुद्दे उठाता हूँ। कभी हम फिल्मों के ऊपर बात करते हैं कि किस तरह की मानसिकता आज देश में है, बच्चे किस तरह से बिगड़ रहे हैं या बच्चे किसको अपना आइडल मान रहे हैं। इसी प्रकार से बेरोजगारों की भी बात करते हैं। ये आइडियोलॉजी जो है धीरे धीरे किस तरफ लेके जा रही है, ये भी हमारा सोचने का विषय है। राजनीति के अंदर सब चीज़ें जायज़ होती हैं, पर जायज़ की एक लिमिट होती है। आज मुझे लगता है कहीं ना कहीं राजनीति को भी सोचना पड़ेगा कि कहीं हम अपनी राजनीति करते करते देश को कहीं किसी और राह पे न ले जाएं। देश कहीं भटक तो नहीं रहा है, देश के अंदर नौजवान तो नहीं भटक रहे हैं। ये सारी बातें, ये सारी बातें जो हैं ये मेरे दिल से हैं, ये कोई स्क्रिप्ट नहीं है जिसको मैं पढ़ रहा हूं, ये कोई मेरे मन में जो जितने विचार आए मैंने आपके सामने रखे। हो सकता है कई लोग मेरी बात से सहमत हो और कई लोग असहमत भी हो सकते हैं, पर मैं सही में दिल से तीन दिन से इस चिंता में हूं कि इस तरह के अगर हमारे लोग जो बीच के लोग हैं इस तरह से संसद भवन पर हमला कर रहे हैं तो हमारे देश में कुछ अच्छा तो नहीं चल रहा है। कई लोगों ने मुझे फ़ोन किया कि आप इस पे बात करें, तो मैंने उनसे पूछा कि आप लोगों को भी इस पे डिबेट करनी चाहिए, आप लोग कर सकते हैं इस पे डिबेट, ऐसा कुछ नहीं है, आप डिबेट करिए, आप, आपका देश है, आप देश में स्वतंत्र हैं अपने विचार रखने के लिए। पता नहीं क्यों एक अजीब सा, एक सन्नाटा सा कि डर कि बोलेंगे तो शायद हमारे साथ कुछ और गलत हो जाएगा, बोलेंगे तो कुछ हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई हो जाएगी। ये डर ठीक नहीं है, ये डर ठीक नहीं है। मैं फिर कह रहा हूँ, डर कई चीज़ों के लिए अच्छा होता है, पर इस मामले में, देश के मामले में डर ठीक नहीं है। खुलकर बोलना चाहिए, विचार आने चाहिए और इस पीड़ा का समाधान भी होना चाहिए। उन बेरोजगारों की बात होनी चाहिए, उन समस्याओं के ऊपर चर्चा होनी चाहिए, उनके समाधान निकालने के तरीके ढूंढने चाहिए। हम उन सब पर हमें बात करनी चाहिए। आज मैं अपना धर्म निभा रहा हूँ, आप इस चर्चा में आए, इस पे बात करें, आप अपना धर्म निभाएं, बाकी सब अच्छा ही होगा अगर हम चर्चा करेंगे और अपने घर में खुशबुलाहट करेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।